हाई फ्रेंड्स वेल्काम टो कुकिंग चैनल आज मैं बनाने वाली हूं मसाला फिश करी इसके लिए चाहिए मचली इसको अच्छे से दो खर रख लीजिए दो कटी हुई प्याच इमली इसको दो कर बिगा कर रख लीजिए दो स्पून अदरक लसन पेश्ट एक टी स्पून दनिया एक टी स्पून मेती और एक टी स्पून जीरा दो लॉंग और इलाची टू टेबल स्पून मसाला टू टेबल स्पून हल्दी पावडर टू टेबल स्पून नमक वन टेबल स्पून कर मसाला पावडर तोड़सा दनिया पत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त् चलो बनाना शुरू करते हैं पहले श्टाव चला कर लाई को रख लेजिए तोड़ा गरम होने के बाद गरम होने के बाद इसे सिम में रख कर दनिया जीरा और मेति यह सब को डाल कर भून लेजिए और इसे मिक्सी में जार में डाल कर पाउडर बना लीजिए इसे पाउडर बनाने के बाद साइड रख लीजिए उसी कड़ाए में तोड़ा तेल डाल कर तेल को गरम कर लेजिए तेल गरम होने के बाद इसमें प्यास डालिए और इसे अच्छी से बुन लेजिए प्यास पाउडर पाउडर बनाने के बाद अच्छी में प्याडर बनाने के बाद बनाने के बाद कर लेजिए मचली मचली यह इस प्याज को तोड़ा देर ठाड़ा होने दिजिए उसके बाद इसे मिक्सिम क्राइन कर लिए उसके बाद इस प्याज पॉर्डर के अंदर प्याज को भी डालका तो भाइन कर लिए अच्छी सी पेश्ट जैसे बना लीजिए ऐसे बना कर रख लीजिए उसके बाद मचली को लीजिए उसके अंदर मसाला टू टेबल स्पन मसाला आपको जितना चाहिए उतना दाल सकते है उन टेबल स्पन हल्दी पाउड़ा टेबल स्पन करम मसाला टूड़ए नच्छी आपको जितना पाउड़ा लीजि उसके आपको जापको लीजिए उसके उच्छी स्पनपको मिलाने के बाद मसाला का पेष्ट को इसके अंदर दाल लेजिए और इस अच्छे से मिला लेजिए ऐसे अच्छे से मिला कर रख लेजिए उसके बाद फिर से कड़ाई को रख लेजिए कड़ाई गरम होने के बाद आईल को डालिए इस मच्छे को प्राय कर लेजिए प्राय को अच्छे के बाद मता लेजिए कि इमली का रस को नकाल देजिए इसे दो तरफ प्राइ करने के बाद मेंबू का रश को डालेजिए उसके बाद इसे दीरे से मिला लीजिए इसे दीरें और न दूदा सो पाने डाल देजिए इसे आज़ा के अता के इसे आज़गे अधर आज़ा को आज़ा है कि शाहे तो आप नामाज भी फिर से डाल सकते हैं इसके ओपर दनिया पता दालिये तोड़ा देर गाड़ा होने तोड़ा देर तक इसे डाखन रखकर पतना दीजिए फिश मसाला कर रिलड़ी हो गई है अच्टर आफ कर लेजिए मसाला दार फिश कर रिलड़ी हो गई है अब इसे सर्विंग बाल में सरू कर लेजिए अब इसे सर्विंग कर रिलड़ी हो गई है अब इसे सर्विंग प्री रेड़ी हो गई है आप इसे जरूर ट्राय करिए प्री रेड़ी हो गई है